हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं CLASS IX/HISTORY/CHAPTER 4 3.2 आज हम लोग डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे the fears of the people. ठीक है, कि लोगों को किस चीज़ का डर था, लोग किस तरह से प्रोटेस्ट कर रहे थे, वो सब चीज़ें आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, द नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया जब कॉलोनियल गवर्नमेंट जो थी उन्होंने क्या किया, उन्होंने फॉरेस्ट को रिजर्व करने की कोशिश करी, उसको मतलब प्रोटेक्ट करने की कोशिश करी ताकि अदर पॉपुलेशन जो है वो उसके ऊपर किसी भी तरह का धावा ना बोल सके, सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिशर्स जो हैं वहाँ से रिसोर्सेज को मतलब यूज़ कर सकें। तो यहाँ पर बताया गया जो रिज़र्व था वो two third of the forest मतलब उसको क्या कर दिया गया था, रिज़र्व रखा गया था 1905 में। और वहाँ पर shifting cultivation, hunting, collection of forest मतलब, अ, रिसोर्सेज जो थे उन पर बिल्कुल रोक लगा दी गई थी। और जो बस्तर के लोग थे उनको इस चीज़ की बहुत ज़्यादा चिंता सता रही थी, क्योंकि वो लोग जो थे उनको बिल्कुल भी अलो नहीं किया जा रहा था कि वो रिजर्व्ड फॉरेस्ट में जा सकें। उनके पास सिर्फ एक ही कंडीशन थी कि वो फॉरेस्ट एरिया में जाने के लिए उनको क्या करना पड़ेगा, उनको वहीं फॉरेस्ट एरिया में ही सेटल होना पड़ेगा, उनको फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पर काम करना पड़ेगा। ठीक है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंगली अगर कहीं किसी भी जगह पर कटिंग होती है, ट्रांसपोर्टिंग मतलब ट्रीज़ को ट्रांसपोर्ट करा जाता है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं, या प्रोटेक्शन करनी है किसकी फॉरेस्ट की कि वहाँ पर आग वगैरह ना लगे, इन सभी चीज़ों के लिए उनको हायर किया जाता, तभी वो फॉरेस्ट एरियाज़ में जा सकते थे। और इस ये जो लोग थे जिनको सेटल किया गया था फॉरेस्ट एरियाज़ में ही for the protection of the forest, for the conservation of the forest, तो उन, उन लोगों को या उन एरियाज़ को क्या कहा जाता था, फॉरेस्ट विलेजेस कहा जाता था। ठीक है, और नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया जो लोग विलेजेस से डिस्प्लेस हुए थे, मतलब जिनको कोई नोटिस नहीं दिया, कोई कंपनसेशन नहीं दिया कि हाँ आप लोगों को यहाँ से निकाला जा रहा है, क्योंकि जब रूल्स एंड रेगुलेशंस न्यू लगाए गए थे, न्यू फॉरेस्ट पॉलिसी बनाई गई थी, उसके बाद उन्होंने कहा था कि कोई भी पर्सन जो है वो क्या नहीं कर सकता है, फॉरेस्ट एरिया से कोई भी चीज़ जो है वो कलेक्ट नहीं कर सकता है। ये बहुत सालों तक ऐसा चलता रहा। फिर विलेजेस जो थे वो बहुत बुरी तरह से सफ़र कर रहे थे, उनको बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था, जिसकी वजह से उन्होंने लैंड के जो रेंट थे वो भी इंक्रीज़ हो चुके थे उस टाइम पर, जिसकी वजह से ये जो लेबरर्स थे उन्होंने डिमांड किया free labour and goods by colonial officials. उन्होंने कहा कि ये जो कॉलोनियल ऑफिसर्स हैं उन्होंने डिमांड किया कि आप लोग ना जो भी मतलब लेबरर्स हो या जो भी काम करने वाले लोग हो, तो आप लोग अगर काम करना चाहते हो फॉरेस्ट में काम कर सकते हो, बट आप लोगों को ना किसी भी तरह का पैसा जो है वो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। और उसके बाद देखा गया बहुत ज़्यादा हम लोगों को एक आपातकालीन स्थिति जो थी वो बन चुकी थी 1899 में, 1900 में और अगेन 1907 में, 1908 में, ठीक है। बहुत ज़्यादा ऐसे मतलब अकाल पड़ रहे थे जिसकी वजह से वहाँ पर बहुत ज़्यादा टेंशन जो थी वो इंक्रीज़ हो रही थी। नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया रिजर्वेशंस जो थी वो मतलब जब होना स्टार्ट हुई उसके बाद थोड़ा सा हम लोग बोल सकते हैं कि थोड़ी टेंशन जो थी वो रिड्यूस हुई थी। लोगों ने अब क्या करना शुरू कर दिया, मतलब लोग इकट्ठा होते और जितने भी विलेज काउंसिल मतलब विलेज काउंसिल के जो लोग थे वो वो क्या करते, इकट्ठा होके डिस्कशंस करते कि फॉरेस्ट रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं उनको किस तरह से गेट रिड करना, उनको किस तरह से सॉल्व करना है। तो वो क्या करते, फेस्टिवल्स जब भी होते, जो हेडमैन होते थे जिनको क्या कहा जाता था, परागन कहा जाता था, और जो प्रीस्ट होते थे उन एरियाज़ के मतलब उन आ, कुछ मतलब विलेजेस के, वो इकट्ठे होके इन इश्यूज़ को डिस्कस करते थे और कुछ इनिशिएटिव्स लेते थे ताकि मतलब कुछ स्टेप्स टेकन करते थे ताकि वो क्या कर सकते, फॉरेस्ट एरियाज़ को प्रोटेक्ट करके रख सकें। दुर्वासा दुर्वास जो है, जो कि कंगर आ, मतलब फॉरेस्ट है, तो वहाँ पर सबसे पहले रिजर्वेशन जो थी वो टुक मतलब रिजर्वेशन मिली थी वहाँ पर। उसके बाद कोई एक सिंगल लीडर नहीं था जो मतलब क्या करता था, जो सिंगली वॉइस रेज कर रहा था। गोंदा धुर जो थे वो कहाँ से बिलोंग करते थे, कौन से विलेज से, वो निथनर मतलब विलेज से बिलोंग करते थे। और ये इम्पोर्टेंट मूवमेंट मतलब इम्पोर्टेंट फिगर्स थी जो उस टाइम पर मोमेंटम जो बना रही थी, मतलब मूवमेंट्स चला रही थी। नाइनटीन ज़ीरो सॉरी नाइनटीन हंड्रेड में जो मैंगो भग से थे, मतलब हम लोग बोल सकते हैं जो आम के पेड़ थे या फिर जो भी ज़मीन के कुछ पार्ट्स जो हम लोग बोल सकते हैं ऐसे थोड़ा अप्स में आ जाते हैं, चिल्लीज़ और एरोस थे, उनको क्या करना शुरू कर दिया, सर्कुलेट करना शुरू कर दिया विलेजेस में ही, ठीक है। और उसके बाद देखा गया यहाँ पर कि एक्चुअली उस टाइम पर ये मैसेज दिया जा रहा था विलेजर्स को कि हम लोगों को इकट्ठा होके क्या करना है, ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट रिबेलियन करना है, विद्रोह करना है। तो हर एक विलेज जो था उसको कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ देना पड़ेगा ताकि हम लोग रिबेलियन कंडक्ट कर सके। जो रिबेलियन मतलब विद्रोह करने के लिए जो पैसा या कुछ भी एक्सपेंसेस आएंगे वो आप लोगों को ही कंट्रीब्यूट करना होगा। तो इसलिए उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, बाज़ार लूटना शुरू कर दिए। जितने भी हाउसेस थे ऑफिशियल्स के, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऑफिसर्स थे, उनके जो भी घर थे उनको लूटना शुरू कर दिया, ट्रेडर्स को लूटना शुरू कर दिया, और स्कूल ऑफिसेस, स्कूल्स थे, पुलिस स्टेशंस थे, उनको जलाना शुरू कर दिया, लूटना शुरू कर दिया, और जिस और जो भी ग्रेन्स थी उनको रीडिस्ट्रीब्यूट करना शुरू कर दिया, मतलब दोबारा से मतलब शेयर करना शुरू कर दिया। बहुत सारे अटैक जो थे वो उन लोगों पर होते थे जो कॉलोनियल गवर्नमेंट से रिलेटेड थे या फिर उन्हीं जिन लोगों ने ऑप्रेसिव लॉज बनाए थे उनको मतलब उन पर अटैक किया जाता। विलियम वार्ड एक मिशनरी थे जो कि रिलीजियस लाइंस के अकॉर्डिंगली प्रचार करते थे अपने रिलीजन का। तो उन्होंने एक इवेंट को ना ऑब्जर्व किया, मतलब एक ऐसी इंसिडेंट हुआ उसको उन्होंने ऑब्जर्व किया, उसको उन्होंने देखा, तो उन्होंने क्या लिखा कि जितने भी ये लोग हैं ना वो।
क्या कर रहे हैं, इकट्ठा होके आ रहे हैं। वो जगदलपुर हो गया, पुलिस हो गया, मार्चेंट हो गई, देन फॉरेस्ट पियोन्स हो गए, स्कूल मास्टर्स और इमिग्रेशन इमिग्रेंट्स हो गए, ये सब लोग जो हैं वही लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। देन नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, कुछ ट्रूप्स भेज दिए ताकि वो रिबेलियन को सप्रेस कर सके, मतलब अपनी पुलिस आर्मी को भेज दिया ताकि विद्रोह को बंद करा जा सके। आदिवासी लीडर्स जो थे उन्होंने कहा हम लोग बातचीत के थ्रू मतलब मुद्दे को सुलझा देंगे, लेकिन ब्रिटिशर्स ने क्या किया, जितने भी कैंप्स थे उनके ऊपर अंधाधुंध फायरिंग जो थी वो करना शुरू कर दिया, जिसके बाद विलेजर्स जो थे उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, मतलब उनको ना कोड़ों की मार मारा जाता या फिर उनको बहुत ज़्यादा पनिश किया जाता, जो लोग रिबेलियन में पार्ट लेते, जो भी विद्रोह में हिस्सा लेते। बहुत सारे विलेजेस जो थे, विलेजर जो थे उनको क्या कर दिया गया, मतलब लोग भाग जाते थे जंगलों में ताकि उनको कोई भी पकड़ ना पाए, ठीक है। और उसके बाद कहा जाता है कि अराउंड थ्री मंथ्स लगे थे जब ब्रिटिशर्स को रीगेन करने में, कंट्रोल वापस से अपने हाथ में लेने में। तो उस टाइम पर देखा गया, लेकिन जो गोंदा धुर था उसको कैप्चर करना ब्रिटिशर्स के लिए थोड़ा उनसे बाहर हो गया था। और जो मेजोरिटी विक्ट्री थी रेबल्स की, वो उनको सिर्फ और सिर्फ मिल रही थी कि वो मतलब रिजर्वेशन उन्होंने कर ली कि हाँ जो भी मतलब एरियाज़ थे काम करने वाले एरियाज़, वहाँ पर उन्होंने टेम्परेरीली रिजर्वेशन को सस्पेंड कर दिया कि हाँ वहाँ पर ब्रिटिशर्स के अलावा और लोग भी जो हैं वो जा सकते हैं। तो अब उसके बाद उन्होंने क्या किया, जो रिजर्व्ड एरिया था उसको कम कर दिया और उसको कहा गया कि मतलब जो नाइनटीन टेन तक जो प्लान था उनका, उसमें उन्होंने कहा कि उससे पहले जो आधा है उसको हम लोग अपने पास मतलब नहीं रखेंगे, वो जो मतलब लोकल विलेजर्स हैं उनको प्रोवाइड कर देंगे ताकि वो भी क्या कर सकें, अपनी लाइवलीहुड को अर्न कर सकें। उसके बाद यहाँ पर बताया गया ये फॉरेस्ट स्टोरी मतलब है जो उसमें ये बताया गया कि जो बस्तर के लोग थे उनका कोई अच्छा एंड नहीं हुआ था। अभी भी वहाँ पर पूरी तरह से कोई भी मतलब ये बोल सकते हैं कि एक अच्छे दिन नहीं आए थे। जैसे इंडिपेंडेंस गेन हुई तो सेम प्रैक्टिसेस जो थी वो लोगों को मतलब झेलनी पड़ी, फेस करनी पड़ी। फॉरेस्ट रिलेटेड या रिजर्विंग मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन जो थी वो कॉन्टीन्यूसली हो रही थी। और आप लोग को पता है कि इंडस्ट्रीज़ में किस चीज़ की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज जो कि मैक्सिमम फॉरेस्ट एरिया से गेन करे जाते हैं। तो नाइनटीन सेवेंटीज़ में देखा गया जो वर्ल्ड बैंक था उसने प्रपोज़ किया, उसने एक चीज़ बताई कि 4600 हेक्टेयर्स ऑफ नेचुरल जो है मतलब एरिया है वहाँ पर साल फॉरेस्ट की जगह पर क्या लगाया जाए, ट्रॉपिकल पाइन ट्री लगाया जाए, जिसकी वजह से क्या मिलेगी, पल्प प्रोवाइड होगी। और पल्प से क्या बनाया जाएगा, पेपर बनाया जाएगा और पेपर जो है वो इंडस्ट्री में बनेगा। दैट मीन्स इंडस्ट्रियलिस्ट को इस चीज़ की नीड थी। अब उसके बाद क्या हुआ, ये जो प्रोटेस्ट चल रहे थे उसके बाद जो लोकल इन्वायरमेंटलिस्ट थे उन्होंने प्रोजेक्ट्स, जितने प्रोजेक्ट चलाए जा रहे थे उनको बंद कर दिया, ठीक है। तो आप हम लोग नेक्स्ट किस और टॉपिक की तरफ चलेंगे जो कि एशिया से बिलोंग करता है। एशिया के अलावा जो इंडोनेशिया, इंडोनेशिया की बात होगी, है ना। देन उसके बाद यहाँ पर सेम पीरियड में क्या हो रहा था, वट एवर, इस तरह की चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। Then I think it's enough today. Thanks for thanks for listening and stay blessed always.